Hello everyone welcome back to my channel this is Lakshya from Fusion Food तो आज टॉपिक पे हम बात करेंगे सैंडविच क्योंकि हम सबको पता है सैंडविच हेल्दी और इसको हम कभी भी खा सकते हैं और कहीं पर भी खा सकते हैं। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सैंडविच हमें ऑफ़र करती है आज़ादी से खाना खाने के लिए। क्यों? क्योंकि एक तो ये हेल्दी होती है पहली बात। दूसरी बात, आप इसको कैरी करके भी ऑन the way खा सकते हो। कभी आप मॉर्निंग के अंदर आपको टाइम नहीं है डिनर कर ब्रेकफास्ट करने का तो आप इसको कैरी भी कर सकते हो और आप रास्ते में भी आराम से चलते चलते खा सकते हो। और इसके अंदर काफ़ी अच्छी क्वांटिटी के अंदर न्यूट्रिशंस होते हैं। सो गाइज़ आज मैं आपको बताऊँगा चार sandwiches के बारे में हम डिस्कस करेंगे जो कि आप इजीली अपने घर में मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में कर सकते हो या इधर आप कभी भी बना सकते हो इसको। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। फ़र्स्ट है peanut and banana. Peanut and banana sandwich. अब इसमें करना क्या है आपको, सिंपल है, सैंडविच बनाने के लिए दो ब्रेड चाहिए। दो ब्रेड चाहिए, इसके अंदर आपने एक टेबल स्पून पीनट बटर लेना है और स्लाइस बनाना और ब्लूबेरीज लेनी है। जो फ्रूट्स हैं उसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी क्वांटिटी के अंदर विटामिन्स और मिनरल्स कंज्यूम होंगे आपकी बॉडी को और एक टेबल स्पून पीनट बटर आपके बॉडी के अंदर फोर ग्राम प्रोटीन कंज्यूम करता है। और ब्रेड से तो हमको पता है काफ़ी अच्छी क्वांटिटी के अंदर फाइबर होता है उसके अंदर। सेकंड सैंडविच की बात करेंगे, tuna salad sandwich. Tuna salad sandwich बनाएँगे हम होल ग्रेन ब्रेड में। Whole grain bread same two slice लेना है, टूना सैलेड लेना है जो कि आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। 28 ग्राम इसको यूज़ करना है। 28 ग्राम टूना के अंदर आपको 7 ग्राम प्रोटीन्स मिलेगा। उसके अंदर आप लेट्यूस यूज़ कर सकते हैं और मेयोनीज भी डाल सकते हैं। मेयोनीज विद टूना, उसके अंदर आप ऑनियन टमाटो चॉप करके, चिल्ली चॉप करके, थोड़ा सा सॉल्ट, ब्लैक पेपर, सॉल्ट मत डालना और क्योंकि फ़िश ऑलरेडी सॉल्टी होती है। आप इसके अंदर वाइट पेपर डाल सकते हैं, इधर ब्लैक पेपर का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि एक तरह से परफेक्ट ब्रेकफास्ट कॉम्बो है जो कि आपका रिच इन प्रोटीन्स होता है इसके अंदर और रिच इन फाइबर है और वेट लूज करने के भी बहुत ही अच्छा हेल्पफुल करेगा आपको। थर्ड पॉइंट की बात करेंगे हम, grilled chicken sandwich. Same two bread लेनी है। चिकन को सबसे पहले एक चिकन की ब्रेस्ट लेनी है, उसको आपने मैरिनेट करना है। किससे मैरिनेट करना है? सिंपल मैरिनेशन है, oil, salt, black pepper, garlic और थाइम। थाइम आइदर आप फ्रेश कर सकते हैं, जैसे हम इंडियन खाने के अंदर कोरिएंडर यूज़ करते हैं वैसे ही इंग्लिश हर्ब्स है थाइम, जो कि बेसिकली चिकन के अंदर यूज़ होती है। आप फ्रेश यूज़ कर सकते हैं, ड्राई फ्रेश करेंगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि उसका फ्लेवर काफ़ी अच्छा होता है। और बाकी हमारे इंडियन की तो मैरिनेशन है ही अलग। और इसको आप सिंपल ही है, उसको आप ग्रिल कर सकते हैं, आइदर आप इसको चॉप कर सकते हैं रफली, फिर इसको आप मेयोनीज के साथ भी ऐड कर सकते हैं या फिर स्लाइस करके ऑनियन, टमाटो, लेट्यूस के साथ खा सकते हैं सिंपली।
क्योंकि ग्रिल्ड चिकन के अंदर अच्छा प्रोटीन होता है चिकन के अंदर और बाकी वेजिटेबल्स के अंदर आपको न्यूट्रिशंस कंज्यूम होते हैं और ब्रेड के अंदर आपको अच्छा फाइबर मिल जाता है। तो फोर्थ पॉइंट की बात करेंगे हम grilled mushroom and cheese sandwich. अब इसके अंदर सेम वही दो ब्रेड लेनी है। चेडार चीज़ आपको एक स्लाइस लेना है इसके अंदर। आप थोड़ा सा स्लाइस आप मशरूम को जब आप पका रहे हैं उस तब भी डाल सकते हैं। एक स्लाइस चेडार चीज़ लो फैट के अंदर आपको मिलेगा protein six gram, six point eight two gram protein मिलेगा आपको लो फैट चेडार चीज़ के अंदर। और मशरूम अगर आप वन फोर्थ कप यूज़ करेंगे तो उसमें क्या करना है, आपने थोड़ा सा ओलिव ऑयल का यूज़ करना है और आइदर नॉर्मल यूज़ कर सकते हो आप। उसके अंदर salt, black pepper, that's it, और कुछ मत ऐड करें। उसके ऊपर से आप थोड़ा सा चिकन ब्रॉथ डाल सकते हैं, chicken broth as a flavour के लिए। फिर आपने एक स्लाइस चीज़ की डालनी है और उसको मिक्स करना है जब तक कि कंबाइन ना हो जाए मशरूम और चीज़ का फ्लेवर। फिर आपने उसको सैंडविच के अंदर रख करके एक चीज़ स्लाइस और ऊपर से रख करके उसको ग्रिल कर देना है और फिर देखिए क्या फ्लेवर आता है। ओ हो हो हो। और आप इसको इजीली आप बैठ के भी खा सकते हैं। टाइम नहीं है, आपकी मीटिंग है, आप लेट हो रहे हो तो आप आराम से चलते कैरी भी कर सकते हो आप इसको, क्योंकि मशरूम के अंदर काफ़ी अच्छे न्यूट्रिशंस होते हैं और क्योंकि वेजिटेबल है, वेजिटेबल के अंदर मिनरल्स और न्यूट्रिशन ऑब्वियस बात है हमें मिलते ही मिलते हैं। और इस, क्योंकि इसके अंदर बायो एक्टिव कंपाउंड होते हैं मशरूम के अंदर, जो कि हमारी एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटी ओबेसिटी और एंटीऑक्सीडेंट पे इफेक्ट करते हैं, जो कि द पीपल ईट मशरूम, जो ज़्यादा मशरूम खाने वाले बंदे हैं वो एक परसेंट पे थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट पे ज़्यादा वेट उठा सकते हैं एज ए अगर हम कंपेयर करें तो मीट खाने वालों से, लाइक नॉन वेजिटेरियन खाने वालों से हम वो ज़्यादा वेट उठा सकते हैं। सो गाइस, कैसी लगी मेरी वीडियो? अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you and have a nice day.